हिमालय के उंचे चोटियों और घाटियों में बसा हुआ है शंभाला का प्रसिद्ध राज्य यह पौरानिक भूमी धर्ती पर स्वर्ग मानी जाती है एक ऐसी जगह जहां शान्ती और सद्भाव का राज्य है पीड़ी दर पीड़ी चलिया रही शंभाला की कहानियां साधको और साहसी लोगों के दिलो दिमाग को मोह लेती हैं कहा जाता है कि शंभाला के लोग महान ज्यान और आध्यात्मिक ज्यान रखते हैं वे प्रकृती और एक दूसरे के साथ पूर्ण सामंजस से बिठा कर रहते हैं उनका समाज धर्मी राजाओं द्वारा शासित होता है जो करुणा और न्याय के साथ शासन करते हैं कहा जाता है कि शंभाला की हवा आध्यात्मिक उर्जा से भरपूर है जो इसे एक ऐसी जगह बनाती है जहां आत्म ज्यान पहुँच के भीतर है बहुत से लोग मानते हैं कि शंभाला केवल एक भौतिक स्थान नहीं है बलकि मन की एक अवस्था भी है जो शान्ति और आत्म क्यान के लिए हमारी अपनी आंतरिक शमता का प्रतिनिधित्व करती है प्राचीन ग्रंथों के अनुसार शंभाला केवल एक रहस्य मई भूमी नहीं है बलकि यह कलकी विश्नु के अंतिम अवतार के जन्म स्थान के रूप में भ बात करती हैं जहां विश्नु के अंतिम अवतार कलकी का जन्म होगा इस भूमी को शंभाला के नाम से जाना जाता है जो दुनिया से छिपी हुई है विश्नु पुरान जैसे ग्रंथों में इस छिपे हुए राज्य का उल्लेक मिलता है यह प्राचीन ग्रंथ शंभाला का बढ़नन आश्चर्य और आत्म ज्यान की भूमी के रूप में करते हैं विश्नु पुरान शंभाला को विश्नु के दस्वें और अंतिम अवतार कलकी की जन्म भूमी के रूप में बताता है वह बुराई को खत्म करने और शान्ती और धर्मिक्ता के एक नई युक की शुर लाश में प्रेरित किया है। उन्होंने प्रेम, करुणा और अहिंसा के सिध्धान्तों के अनुसार जीते हुए अहंकार और इच्छा की सीमाओं को पार कर लिया है। अनुसार कलकी का जन्व शंभाला में होगा, जो मानवता को एक नए प्रबुध युग में ले जाएगा। वह एक सफेद खोड़े पर सवार होंगे और प्रकाश की तलवार धारण करेंगे। कुछ लोग कहते हैं कि केवल वे लोग ही शंभाला को पा सकते हैं जो हृदय और मन से पवित्र हैं। ऐसा कहा जाता है कि यह एक रहस्यमय बाधा से छिपा हुआ है जो केवल आध्यात्मिक रूप से जागरित लोगों को ही दिखाई देता है। और इसलिए किमवदंती हमें प्रेरित करती रहती है। हमें याद दिलाती है कि सबसे बड़े खजाने अकसर खुद के भीतर पाये जाते हैं। शंभाला की खोज, संक्षेप में हमारे अपने आंतरिक प्रकाश की यात्रा है। हाँ और अराजकता और अनिश्चित्ता से भरी दुनिया में शंभाला की कथा आशा की एक किरण प्रदान करती है। उनका जन्म शंभाला में होगा, जो एक छिपा हुआ स्वर्ग है। यहां कल की अधर्म का नाश करने और धर्म की पुनरस्थापना के लिए अपनी तैयारी करेंगे। यह भविश्यवानी हिंदू धर्म में एक महत्वपोर्ण स्थान रखती है। और इसे एक नई युग की शुरुआत के रूप में देखा जाता है। तो शंभाला का नायक एक आकर्शक चरित्र है। उन्हें अकसर एक योद्धा, एक संथ या एक राजा के रूप में दर्शाया जाता है। माना जाता है कि यह नायक, जिसे कल की अवतार के रूप में जाना जाता है, विश्णु का अंतिम अवतार है। उनका मिशन सत्य और धार्मिक्ता के एक नए युग लाना है, जो अंधकार और अज्यानता के युग का अंध करता है। भविश्य बाणियों के अनुसार कल की एक महान योध्धा होंगे, जिनमें अपार शक्ती और बुद्धिमत्ता होगे। वह धर्मात्मा आत्माओं की एक सेना का नेत्रित्व करेंगे, जो अंधकार की ताकतों को हरा कर सत्य और न्याय का एक नया युग लाएंगे। यह हिंदू पौराणिक कथाओं में आशा और नवीनी करण का एक शक्तिशाली प्रतीक है।